बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसे हैं भाई आप लोग? RATNA NAHI HAI SAMAJHNA HAI। Sindh TEXT BOOK BOARD ninth biology organ system part five और फाइनल पार्ट इसको करते हैं, बस पार्ट फाइव। कॉपी पेन से ले लीजिए, लेक्चर को नोट करना है और मुस्कुराते रहना। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं, लाइक सब्सक्राइब मेरे चैनल को नहीं <laughs> आपको पता है मैं ये आ, बस इसकी ज़रूरत नहीं है बहरहाल, लेकिन सबको ज़रूरत ना हो ये मुमकिन नहीं है। तो और जो लोग आगे आना चाहते हैं इसमें ज़रूरत ना ज़रूरत की तो खैर बात छोड़ दें, हौसला अफजाई करनी चाहिए। जो भी आगे आना चाहता है, आगे बढ़ना चाहता है, आप उसकी हेल्प करें। उसको आपके लिए चंद सेकंड्स का एक काम और उससे दूसरे की हौसला अफजाई हो जाती है, उसको आगे बढ़ने में ताकत मिलती है और आपको भी इसका अजर मिलता है। हाँ, बस काम जो है वो अच्छा होना चाहिए, नेक होना चाहिए। तो हमारी अज़ीज़ हैं, ठीक है, उनका चैनल है किचन विद फलीशा। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, थोड़ा सा इस वीडियो को बंद करके वहाँ क्लिक कर दें, <clears throat> उनका उनकी वीडियो खुल जाएगी। आप उसको सब्सक्राइब भी कर दीजिए, लाइक भी कर दीजिए, बेल आइकन आपकी मर्ज़ी है, क्योंकि नोटिफिकेशन जो है वो डिस्टर्बेंस वगैरह भी क्रिएट करते हैं, वैसे करते भी नहीं हैं, आप चाहें तो म्यूट पे लगा दें। तो यह है कि हौसला अफजाई हो जाती है बस, और हमारे इसमें चंद सेकंड्स ही जाते हैं, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं। तो ये मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, ठीक, मेरे चैनल को नहीं, ठीक है। चल थैंक यू, आगे चलते हैं। अब आगे चलते हैं, हमारे पास क्या है, ऑर्गन सिस्टम पार्ट फाइव। <clears throat> जिन्होंने part one, part two, part three, part four नहीं देखा वो देख लीजिए। इसमें हम स्पेसिफिक किसी ऑर्गन सिस्टम को इन डिटेल स्टडी नहीं कर रहे, मैं बार बार बता रहा हूँ, हम एक ओवरव्यू ले रहे हैं। जब डिटेल्ड वीडियो बनेगी एक सिस्टम के ऊपर तो वो तो ठीक ठाक बड़ी बनेगी, तो ये तो एक ओवरव्यू है। हमने सारे सिस्टम्स को कनेक्ट कर रहे हैं, आज इसको समराइज़ कर रहे हैं। अब सारे सिस्टम तो नहीं, मेजर सिस्टम, हमने डाइजेस्टिव सिस्टम को भी देखा है, हमने एक्सक्रीटरी सिस्टम को भी देखा है, हमने रेस्पिरेटरी सिस्टम को भी देखा है, और सर्कुलेटरी सिस्टम को भी देखा है। Heart, blood, blood vessels, digestive system, lungs, cells, क्या चक्कर है ये, किडनीज, ये सारी की सारी चीज़ें जो है वो हम डिस्कस कर चुके हैं। इससे आपको एक इंट्रोडक्शन सिर्फ इन सिस्टम्स का मिलेगा, इनमें बहुत कुछ। आज हम एक और सिस्टम को कनेक्ट कर रहे हैं क्योंकि कोऑर्डिनेशन है ना। हम अगर अलग सिस्टम पढ़ें, वीडियोस बनाने का मकसद सिर्फ आपको एक चीज़ समझाना है कि सिस्टम सब मिलजुल के काम करते हैं, जिसको कोऑर्डिनेशन कहा जाता है। कोऑर्डिनेशन क्या कहा जाता है? जिसको कोऑर्डिनेशन, मिलजुल के काम करना, मिलजुल कर काम करना। और ह्यूमन बीइंग्स, इंसानों की मिसाल लेके मैंने इन सिस्टम्स को एक्सप्लेन किया है और सिर्फ इसी चीज़ को मैंने दिखाया है कि किस तरह सिस्टम्स आपस में मिल के काम कर रहे हैं। अब यहाँ पर याद रख लीजिए आपके अल्लाह ताला का निज़ाम है ना, वन यूनिटी। क्या होता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, किसी भी तंजीम के अंदर, आपकी पूरी बॉडी जो है ना, ये भी एक ऑर्गेनाइजेशन है, एक तंजीम है। आप एक बिज़नेस ऑर्गेनाइजेशन को ले लें, कोई सी भी है, उसकी बड़ी सी बिल्डिंग है, तो बड़ी सी बिल्डिंग है, उसमें मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स हैं, ठीक है। एक छोटे से स्कूल को ले लें, वो भी एक ऑर्गेनाइजेशन है, वो भी एक तंजीम है, तो वहाँ पर भी बहुत सारे डिपार्टमेंट हैं। क्लासों का डिपार्टमेंट अलग है, क्लरिकल डिपार्टमेंट अलग है, जहाँ पर जिसको हम ऑफिस कहते हैं, जहाँ पर दीगर मामला। प्रिंसिपल का डिपार्टमेंट अलग है, मीनियल स्टाफ का डिपार्टमेंट अलग है जो पियून्स वगैरह होते हैं, मैकेनिकल डिपार्टमेंट अलग है। ये सारे डिपार्टमेंट मिल के काम करते हैं, लेकिन इन सारे डिपार्टमेंट में से एक डिपार्टमेंट ऐसा है जो कि दूसरे डिपार्टमेंट्स को कंट्रोल करता है, कंट्रोलर। कंट्रोलर जी कौन सा होता है स्कूल्स में? प्रिंसिपल का office. Principal office is the controller. हालांकि वो भी उसी स्कूल का हिस्सा है, वो भी उसी ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा है और वो कंट्रोल कर रहा है पूरे स्कूल को, दूसरे डिपार्टमेंट्स को भी। समझ में आ गई बात? बिल्कुल इसी तरह हम यहाँ पर हर जगह पे जहाँ पर हमें ऑर्गेनाइजेशन नज़र आती है, तंजीम नज़र आती है, वहाँ पर हमें एक कंट्रोलर ज़रूर मिलता है जो कि पूरे सिस्टम को कंट्रोल करता है, चलाता है। अब हमारी बॉडी के अंदर जब इतने सारे सिस्टम हैं, आठ दस बारह सिस्टम है, तो क्या ये ऐसे ही चल रहे होंगे? नहीं, इनके भी एक सिस्टम है जो कि इनको लेके चल रहा है और उसको हम कहते हैं नर्वस सिस्टम। नर्वस सिस्टम, हर सिस्टम के साथ मैंने एक वर्ड जो है वो कनेक्ट किया है, तो इस सिस्टम के साथ भी एक वर्ड करूंगा कंट्रोल का।
अब स्कूल और प्रिंसिपल की एग्जाम्पल मैंने आपको दी, तो दूसरे डिपार्टमेंट काम जो करते हैं वो किसकी वजह से करते हैं? ऑर्डर की वजह से। ऑर्डर कौन देता है? प्रिंसिपल देता है, जो कि हेड ऑफ द डिपार्टमेंट है। अब आपको समझ में आ रही होगी कि दूसरे जो भी सिस्टम है वो हमारी बॉडी के अंदर एक्सक्रीटरी सिस्टम है, रेस्पिरेटरी सिस्टम है, सर्कुलेटरी सिस्टम है, डाइजेस्टिव सिस्टम है, स्केलेटल सिस्टम है, मस्कुलर सिस्टम है, रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, ये सारे सिस्टम्स जो हैं इनको कंट्रोल कर रहा है नर्वस सिस्टम। किसके ज़रिए? ऑर्डर के ज़रिए, हुक्म दे के। अब कुछ ऑर्डर्स जो हैं वो कोई भी सिस्टम और उस सिस्टम के अंदर मौजूद कोई भी ऑर्गन अपनी मर्ज़ी से कुछ भी नहीं कर सकता। ये नर्वस सिस्टम जो है ये ऑर्डर देता है और उसके बाद वो सारे काम करते हैं। अब ऑर्डर्स जो हैं ये दो क्लासेस में डिवाइड कर लेते हैं हम इसको, क्योंकि इससे इसको कहते हैं हुक्म। ये दो हिस्सों में हम डिवाइड कर लेते हैं। एक वो ऑर्डर्स हैं जो कि फीडेड हैं, फीडेड हैं, यानी कि हर सिस्टम को नर्वस सिस्टम ने पहले से ही दे रखे हैं। अब किसी को जो भी काम करना है उसके पास वो पूरा किताबचा, वो बुक मौजूद है जिसमें सारी इंस्ट्रक्शंस, हिदायत नर्वस सिस्टम की तरफ से मिली हुई हैं, फीड हुई हुई हैं पहले से। अब उनको नर्वस सिस्टम की तरफ जाने की ज़रूरत नहीं है। समझ आ रही है बात? जैसे कि आपके डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर पैंक्रियास है और जो है वो लिवर है, small intestine, large intestine, stomach, ये सारे के सारे ऑर्गन्स जो है डाइजेस्टिव सिस्टम के वो खुद ब खुद काम नहीं कर रहे। ऑर्डर तो नर्वस सिस्टम का ही है, लेकिन नर्वस सिस्टम ने पहले ही ऑर्डर दे दिया है कि ये ये काम आपने करना है। ओके फाइन। ये वाले जो काम हैं, काम, इनको एक्शंस भी कहते हैं, एक्शंस जो कि खुद ब खुद हो रहे हैं, इनको कहते हैं इनवॉलंटरी एक्शंस। क्या कहते हैं? Involuntary actions. Voluntary, involuntary word बना है वॉलंटियर से, इसको उर्दू में कहा जाता है रज़ाकार। रज़ाकार, रज़ा, मेरा नाम भी आसिफ रज़ा है। रज़ा वर्ड का मतलब क्या होता है? रज़ा वर्ड का मतलब रज़ा निकला है मर्ज़ी से। समझ आ गई बात? रज़ा का मतलब मर्ज़ी, और मर्ज़ी से वर्ड निकला है राज़ी। देखिए कितने वर्ड एक दूसरे से कनेक्ट हैं। तो रज़ाकार किसको कहा जाता है? वॉलंटियर हम उसको कहते हैं जो कि अपनी मर्ज़ी से, अपनी खुशी से, बग़ैर किसी फ़ायदे के, बग़ैर किसी फ़ायदे के आगे बढ़ के अपनी राज़ी खुशी, अपनी मर्ज़ी से किसी काम करना चाहता है। जैसे जंग हो जाती है तो जंग हो जाती है तो बहुत सारे लोग जो है वो खुद आगे आ जाते हैं एज अ वॉलंटियर।
अपनी विश से कि हम अपनी आर्मी को हेल्प करेंगे। समझ में आ गई बात? तो वो रज़ाकार कहलाए। तो रज़ाकार, मर्ज़ी, राज़ी, वॉलंटियर, ये क्या है हमारे पास? इन, इसको हम प्रीफिक्स कहते हैं। इसका मतलब है not. In volunteer, involuntary actions, ऐसे काम जिसमें रज़ा नहीं है, जिसमें मर्ज़ी नहीं है। किसकी मर्ज़ी नहीं है? इनवॉलंटरी एक्शंस, ऐसे एक्शंस जिसमें आपकी मर्ज़ी नहीं है। किसकी मर्ज़ी नहीं है? आपकी, your wish. हम भी तो हैं ना, ऑब्वियस सी बात है। तो ये इनवॉलंटरी एक्शंस कहलाते हैं जो कि फीडेड हैं सारे के सारे आपकी बॉडी के अंदर। आपका हार्ट चल रहा है, पंप कर रहा है, स्टमक काम कर रहा है, किडनीज काम कर रही हैं, क्या आप इसको रोक सकते हैं? आप, आपकी बॉडी है, आपकी बॉडी है ना, ये ऑर्गन्स भी आपके हैं, क्या आप इनको रोक सकते हैं? आप इनको नहीं रोक सकते, ये खुद ही चल रहे हैं, खुद ही नहीं चल रहे हैं। आपके ब्रेन ने ही, जो कि नर्वस सिस्टम का किंग है, ब्रेन जो कि क्या है, किंग है, नर्वस सिस्टम का किंग है, इसकी मर्जी से चल रहा है सब कुछ। उसने पहले ही ऑर्डर कर दिया है सिस्टम्स के अंदर जो ऑर्गन्स हैं उनको कि आपने ये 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 काम करना है। समझ में आ रही है बात? तो उसने आप पहले ही ऑर्डर कर दिया है। आपका ब्रेन दो तरह के काम कर रहा है, एक ऐसे काम कर रहा है जिस, जिस पे आपके कोई इख्तियार नहीं है, मेरा कोई इख्तियार नहीं है, मेरा ब्रेन ऐसे काम कर रहा है, ये किंग है ना। और ऐसे काम जिस पर मेरा इख्तियार है, मिसाल के तौर पर मैं इस मार्कर को यहाँ ले जाना चाहूँ मैं ले जा सकता हूँ, यहाँ नहीं ले जाना चाहूँ यहाँ नहीं ले जा सकता, मैं चाहता हूँ बैठ जाऊँ तो मैं बैठ सकता हूँ, मैं चाहता हूँ कि नहीं मैं नहीं बैठूँगा खड़ा रहूँगा तो मैं खड़ा रह सकता हूँ, कोई मसला नहीं। अब ये जो आप खड़े हो रहे हैं, बैठ रहे हैं, इसमें भी तो आपकी टांगें क्या आपके जिस्म का हिस्सा नहीं है? क्या वो अपनी मर्ज़ी से हरकत कर सकती हैं? क्या ये मार्कर यहाँ से यहाँ हरकत कर सकता है? नहीं हरकत कर सकता। ब्रेन इसको ऑर्डर कर रहा है। याद रख लीजिए एक पक्की पक्की बात, आपकी बॉडी का एक भी सेल, एक भी हिस्सा जो है वो अपनी मर्ज़ी से खुद कुछ नहीं कर सकता, ब्रेन उसको ऑर्डर करता है, यानी कि इनडायरेक्ट वे में आप उसको ऑर्डर करते हैं। समझ आ रही है बात? तो बहरहाल नर्वस सिस्टम जो बात ज़्यादा पेचीदा हो जाएगी, मैं इसकी डिटेल में आपको नहीं लेके जाना चाहता। तो नर्वस सिस्टम का काम कंट्रोल करने का है। कंट्रोल कौन कर रहा है? ब्रेन कर रहा है, ये है कंट्रोलर, और इसी के ऑर्डर से सारे काम चल रहे हैं। दो किस्म के काम, इनवॉलेंट्री एक्शंस जिनमें आपकी मर्ज़ी का कोई इख्तियार नहीं है, ठीक है, वो हो रहे हैं, और दूसरे जो हैं वो वॉलेंट्री एक्शंस हैं। वॉलेंट्री एक्शंस जिसमें आपकी मर्ज़ी शामिल। जैसे मैंने अभी मिसाल दी, मैं लिखना चाहता हूँ तो मेरी मर्ज़ी है, मैं चाहूँ तो लिखूँ, चाहूँ तो ना लिखूँ, तो ये वॉलंटरी एक्शंस कहलाते हैं। अब यहाँ पर ये जो मैंने कहा कि नर्वस सिस्टम दो किस्म के ऑर्डर देता है, यानी कि ब्रेन जो है वो दो किस्म के ऑर्डर देता है। एक तो ऑलरेडी फीडेड है, वो किन के पास हैं, हमें ये ऑलरेडी फीडेड एक्शंस को उसमें देखते हैं ज़्यादातर बायो के अंदर। ऑलरेडी फीडेड एक्शंस किसके पास हैं? ऑर्गन सिस्टम्स के पास है, नर्वस सिस्टम के पास है, सर्कुलेटरी सिस्टम के पास है। आपकी बॉडी के अंदर जितने ऑर्गन हैं सबके पास फीडेड ऑर्डर्स हैं। ये ऑर्डर्स, ये इंस्ट्रक्शंस पहले से हर ऑर्गन में फीड कर दी है ब्रेन ने। अब बार बार ब्रेन को बताने की ज़रूरत नहीं है, पैगाम, हिदायत सारी सारे सिस्टम्स को, सारे ऑर्गन्स को पहले से ही मिल चुकी। अब ब्रेन इस तरफ से तो आज़ाद है, ये काम खुद ब खुद होगा। जैसे कि प्रिंसिपल ने स्कूल में प्यून्स को बुला के एक ही दफ़ा ऑर्डर दे दिया कि आपकी ये ये ड्यूटी है और आपको ये ये काम करना है। प्यून्स जो है दोबारा प्रिंसिपल के पास नहीं जाएंगे, वो खुद ब खुद काम अपना करते रहेंगे। बात समझ में आ गई? लेकिन अब बहुत सारी चीज़ें जो है वो आपकी इनको छोड़ के खुद जो करते हैं वो आप अपनी मर्ज़ी से करते हैं, आपके वॉलंटरी एक्शन है, ये फीडेड नहीं है, नॉट फीडेड, ये फीडेड नहीं है। समझ आ गई बात? तो ये ये था नर्वस सिस्टम का कंट्रोलर का पूरा मैंने आपको एक ओवरव्यू दे दिया यहाँ पर। ये ओवरव्यू है, डिटेल में बात नहीं करेंगे। अब नर्वस सिस्टम जो है हमने इसको प्रिंसिपल, स्कूल के प्रिंसिपल से कंपेयर किया। अब कोई भी ऑर्डर नर्वस सिस्टम जब देगा, नर्वस सिस्टम कोई भी ऑर्डर जब देगा तो क्या खुद उठ के जाएगा? सवाल जहन में आता है। मिसाल के तौर पर मैंने आपको कहा कि कोई आपकी बॉडी का ऑर्गन जो है वो बग़ैर ब्रेन की मर्ज़ी के नहीं चलता। तो ये मैं लिखना चाहता हूँ, मैं लिखना चाहता हूँ बोर्ड पे, ये एक काम है। तो ये भी यकीनन ब्रेन जो है वो अलाउ करेगा तभी मैं ये काम करूँगा। मेरा मेरे काम करने का मतलब ये कि मेरा हाथ ये काम करेगा। देखें, लिखना हाथ ने है ना, मैंने तो नहीं लिखना, पैर ने तो नहीं लिखना, हाथ ने लिखना। मतलब ब्रेन जो है वो ऑर्डर करेगा हाथ को कि भाई आप लिखो, तो ये लिखना शुरू करेगा। अब क्या ब्रेन खुद हाथ के पास आएगा? नहीं, ब्रेन खुद नहीं आएगा। इसका मतलब ब्रेन के पास जो है वो मैसेंजर है, पैगाम रसानी वाला कोई बंदा है, मैसेंजर है। मैसेंजर मतलब जो मैसेज को, यानी कि ऑर्डर को, ये मैसेज नहीं है असल में, ये ऑर्डर है, इसको क्या करे, सेंड करे, कैरी करे। सेंडर तो कैरी का मतलब है ले जाना, ठीक है। तो ब्रेन जो भी ऑर्डर करेगा, ठीक है, कोई ना कोई यहाँ पर मैसेंजर ऐसा है जो कि इस ऑर्डर को क्या करेगा, कैरी करेगा, ब्रेन से लेके जाएगा। ब्रेन से किसके पास लेके आएगा, हैंड्स के पास लेके आएगा। पहली बात तो हमें मैसेंजर का नहीं पता, ब्रेन खुद नहीं आएगा ये तो बात पता है हमें। प्रिंसिपल को कोई ऑर्डर देना हो तो प्रिंसिपल खुद अपना ऑफिस छोड़ के नहीं जाएगा किसी को बताने के लिए कि भाई ये करो। मतलब प्रिंसिपल के पास भी अपना कोई सिस्टम है, तो ब्रेन के पास भी अपने कोई सिस्टम है, कोई उसके साथ काम करने वाले हैं, ठीक है। और ये मैसेंजर जो है वो इनका काम है लेके जाना, कैरी करना, ले जाना। आपको पता है कोई चीज़ एक जगह से दूसरी जगह जब जाती है तो पाथ होना चाहिए, पाथ रास्ता। रास्ते दो किस्म के होते हैं, बड़े रास्ते भी होते हैं और छोटे रास्ते भी होते हैं, स्मॉल भी होते हैं, बिग भी होते हैं और स्मॉल रास्ते भी होते हैं। आप कराची से हैदराबाद आते हैं जब, तो क्या करते हैं, हाईवे। हाईवे एक बड़ा रास्ता है, सुपर हाईवे, जो कराची से हैदराबाद को कनेक्ट कर रहा है। जब हाईवे से आप इन होते हैं तो फिर मेन रोड्स पे आ जाते हैं। मेन रोड्स, मेन रोड से आप फिर कहाँ आ जाते हैं, मेन रोड से आप फिर स्ट्रीट्स, गलियों की तरफ आते हैं। देखें ये भी एक रास्ता है, ये भी रास्ते हैं और ये भी रास्ते हैं। ये हाईवे जो है ये सीधा एक रास्ता है, ये कराची है, ये हैदराबाद है। हैदराबाद से आगे फिर कई रास्ते निकल रहे हैं और फिर आगे वो कई रास्ते, कई रास्ते। तो सपोज़ करें कि कराची से कोई हैदराबाद यहाँ आना चाहता है मेरे पास इधर कोहसार में, तो कराची से वो पहले इसको क्रॉस करेगा। भेजने वाला कौन है? कराची। कराची से सेंडर, सेंडर कौन है? कराची। वहाँ से कोई गिफ्ट आ रहा है मेरे लिए, वहाँ से कोई गिफ्ट आ रहा है, तो गिफ्ट आएगा तो हाईवे से होता हुआ आएगा, हाईवे से होता हुआ फिर कराची, हैदराबाद आएगा, हैदराबाद हाईवे से फिर मेन रोड से होता हुआ वो क्या करेगा, कोहसार आएगा। कोहसार में भी सड़कें तो बनी हुई हैं ना, स्ट्रीट्स बनी हुई हैं, स्ट्रीट्स में क्या है, यहाँ भी रोड्स हैं, वो यहाँ पर आएगा और फाइनली मेरे घर पे पहुँच जाएगा। अब थोड़ा सा गौर करें जब आप कि ब्रेन से हैंड की तरफ जब ऑर्डर निकला है तो अभी हमें नहीं पता कि मैसेंजर या ऑर्डर लेके कौन आने वाला है। यहाँ तो हमें पता है कि गिफ्ट लेके आने वाला पोस्टमैन है या कोरियर सर्विस का कोई बंदा है, लेकिन ब्रेन से जो ऑर्डर निकल रहा है उसको लेके कौन आने वाला है मैं बताता हूँ अभी उसको, लेकिन जिन रास्तों से आएगा मैं उसको बताना चाहता हूँ। ये रहा आपका ब्रेन और ये रही आपकी बैकबोन। बैकबोन फ़िलहाल मैं इसको बैकबोन ही कहूँगा आपको समझाने के लिए, वरना जहन आपका उलझ जाएगा। ये जो बैकबोन है, ये बैकबोन एग्जैक्टली किसका काम कर रही है? ये, ये हाईवे का काम कर रही है।
जी बिल्कुल, यहाँ से ऑर्डर निकलेगा ब्रेन से और इस हाईवे से जाएगा। ये ना, ये देखिए, ये ब्रेन और ये आपकी बैकबोन, यहाँ से ऑर्डर निकला, यहाँ पर आया। अब यहाँ से फिर क्या होगा, यहाँ से और रास्ते निकल रहे हैं, ये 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 जो सड़कें मैंने बताई थी, और मज़ीद सड़कें निकल रही हैं। तो यहाँ से ये रास्ते और निकल रहे हैं, छोटे छोटे रोड्स बने हुए हैं। यही रोड्स छोटे छोटे होते हुए हैंड्स की तरफ आएंगे। किसकी तरफ आएंगे? हैंड, हाथ की तरफ। ऑर्डर कौन लेके आएगा? मैसेंजर। और मैसेंजर आके ऑर्डर जो लेके आएगा वो क्या करेगा? हाथ को दे देगा, बोलेगा ये लो भाई, ये ऑर्डर आया है ब्रेन की तरफ से। हाथ जो है इस ऑर्डर को रिसीव करेगा, ऑर्डर मिल जाएगा। और ऑर्डर में क्या लिखा है ब्रेन ने कि आप बोर्ड पे लिखो। जैसे ही इसको ये ऑर्डर मिल जाएगा, ये ब्रेन ये क्या करेगा, हैंड ये बोर्ड पे लिखना शुरू कर देगा। समझ में आ गई बात आपको? अब यहाँ पर ब्रेन का भी बता दिया मैंने आपको और बैकबोन का भी बता दिया। फ़िलहाल इसको बैकबोन वैसे रीढ़ की हड्डी कहते हैं, असल चीज़ बोन्स के अंदर होती है, वो बाद में तफसील से डिस्कस करेंगे। तो ये हो गया। अब बात ये है कि इनको लेके कौन जाएगा, पहले इसका बता दूं मैं आपको। एक तो हाईवे ये हो गया, एक रास्ता बड़ा ये हो गया जिसको बैकबोन कहते हैं। ये छोटे छोटे रास्ते जो हो गए इनको हम क्या कहते हैं, इनको नर्व्स कहते हैं। क्या कहते हैं? नर्व्स। जिस तरह आपकी पूरी बॉडी के अंदर ये नसों का जाल बिछा हुआ है, नसें हैं, नर्व्स, ठीक है। आपको पता है इन नसों के अंदर क्या है, इन नसों के अंदर जो है वो क्या है, इन नसों के अंदर ब्लड है। ब्लड एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है तो वो किन रास्तों पे जाएगा? इन्हीं रास्तों पे जिनको ब्लड वेसल्स कहते हैं। और ये ब्लड वेसल्स, ये नसें पूरी बॉडी के अंदर एक जाल सा इन्होंने बनाया हुआ है, एक नेटवर्क बनाया हुआ है। बिल्कुल इसी तरह एक और नेटवर्क है आपकी बॉडी के अंदर जिनको नर्व्स का नेटवर्क कहते हैं। ये वही छोटी छोटी सड़कें हैं जो कि पूरी बॉडी में बिखरी हुई हैं हर जगह। जिस तरह ब्लड का हर जगह पर पहुंचना ज़रूरी है और उसके लिए अल्लाह ताला ने ना ये ब्लड वेसल्स रखी हुई हैं, बिल्कुल इसी तरह ऑर्डर का भी हर जगह पहुंचना ज़रूरी है, क्योंकि हर जगह पर कंट्रोल ब्रेन का है। और ब्रेन वो कंट्रोल कैसे करेगा? ऑर्डर देके। ऑर्डर किस रास्तों पे, जब रास्ते ही नहीं होंगे तो ऑर्डर जो है वो कैसे जाएगा? बात को समझिए, जो मैसेंजर होगा इस ऑर्डर को लेके जाने वाला होगा, रास्ते ही नहीं होंगे तो फिर मैसेंजर कैसे लेके जाएगा? बात समझ आ गई? तो मैसेंजर जो है ब्रेन से ऑर्डर लेके बैकबोन से होता हुआ फिर वो जहाँ उसको जाना होता है, पैर के पास जाना हो तो वहाँ चला जाएगा, हाथ के पास जाना हो तो वहाँ चला जाएगा, ठीक है, सर के पास जाना हो, हेड के पास, ये भी तो हम हरकत करते हैं, यहाँ चला जाएगा। लेकिन ये जब ही मुमकिन है जब बिल्कुल इसी तरह का नेटवर्क आपकी बॉडी के अंदर हो जैसे ये नसों का नेटवर्क है।
हर जगह ब्लड की ज़रूरत है। इसी तरह हर जगह पर नर्व्स की ज़रूरत है। ये वो रास्ते हैं जिन पर मैसेंजर चल के जाएगा और ऑर्डर लेके जाएगा। अब ये मैसेंजर की भी बात कर लेते हैं। ये मैसेंजर जो है ये भी सेल्स होते हैं, ठीक है, इनको न्यूरॉन्स कहा जाता है, न्यूरॉन्स या नर्व सेल्स। समझ आ गई बात? तो ये वो सेल्स हैं जो कि ये लेके जाएंगे, लेकिन ये खुद लेके नहीं जाएंगे। यहाँ पर भी थोड़ी सी इंटरेस्टिंग बात बता के वीडियो यहाँ ख़त्म कर दें, आपका जहन उलझाना नहीं चाहता। ये खुद लेके नहीं जाएंगे, ये कैसे लेके जाएंगे ये मैं आपको अब जब बताऊंगा जब नर्वस सिस्टम के ऊपर कंप्लीट वीडियो बनाऊंगा। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। नो लाइक नो सब्सक्राइब, नहीं सब्सक्राइब करना है किसको? किचन विद फलीशा। अल्लाह हाफ़िज़।